गुड मॉर्निंग क्लास बच्चों, कल हमने एक चैप्टर पढ़ा था, दशहरा। तो आज हम दशहरा से संबंधित कुछ प्रश्न उत्तर को देख लेते हैं जो आपके बुक में दिए हुए हैं। इसमें पहला प्रश्न है कि दशहरा को दूसरे किस नाम से पुकारा जाता है? तो आपने इस चैप्टर में पढ़ा था कि दशहरा को हम विजयदशमी विजयादशमी के नाम से भी पुकारते हैं, क्योंकि यह दस दिनों का त्योहार है। दूसरा प्रश्न है, रानी कैकेयी ने राजा दशरथ से क्या वर मांगे? तो आपने जैसे कि कहानी में पढ़ा कि रानी कैकेयी ने राजा दशरथ से अपने पुत्र भरत के लिए राजगद्दी मांगी और राम के लिए चौदह वर्ष का वनवास मांगा। तीसरा प्रश्न है, राम ने रावण को युद्ध में क्यों मारा? तो इसका उत्तर होगा कि रावण दुष्ट व्यक्ति था, दुराचारी व्यक्ति था, हम कह सकते हैं, यानी बुरे आचरण वाला व्यक्ति था, इसलिए राम ने रावण का वध किया। अगला प्रश्न है, विजयादशमी का पर्व क्यों मनाया जाता है? तो इसका उत्तर होगा, राजा राम की विजय और रावण की पराजय के अवसर पर यह पर्व मनाया जाता है। यानी इस दिन विजयादशमी के दिन ही राजा राम ने रावण का वध किया था, इसलिए राम की विजय और रावण के पराजय पर यह पर्व मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, विजयादशमी पर किनके पुतले जलाए जाते हैं? तो इसका उत्तर होगा, विजयादशमी पर रावण रावण के पुत्र मेघनाथ और रावण के भाई कुंभकर्ण कुंभकर्ण के पुतले जलाए जाते हैं। यानी तीन पुतले इस दिन जलाए जाते हैं, रावण, मेघनाथ और कुंभकर्ण का पुतला जलाया जाता है। तो ये थे आपके बुक में दिए हुए प्रश्न जिनका उत्तर आपने देखा। लेकिन इस चैप्टर से और भी बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं, मिडिल प्रश्न बन सकते हैं, जैसे राजा दशरथ के कितने पुत्र थे? तो हम कहेंगे राजा दशरथ के चार पुत्र थे, राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न। अब दूसरा प्रश्न भी बन सकता है कि राजा दशरथ की कितनी रानियाँ थीं? तो हम कहेंगे राजा दशरथ की तीन रानियाँ थीं, कौशल्या, सुमित्रा और केकई। अब आगे प्रश्न बन सकता है कि राजा राम किनके पुत्र थे? तो हम कहेंगे राजा राम कौशल्या और दशरथ के पुत्र थे। अब प्रश्न है कि राजा दशरथ किसे युवराज बनाना चाहते थे? तो इसका उत्तर होगा राजा दशरथ रा, राम को युवराज बनाना चाहते थे। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इस चैप्टर से अनेक मिडिल प्रश्न बन सकते हैं और ये एग्ज़ाम में आपका आ भी सकता है। इसलिए इस चैप्टर को आप बहुत ही ध्यान से इसको पढ़िएगा, यानी दो चार बार आप रीडिंग कीजिएगा और इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। अगला प्रश्न है बुक में, हाँ या नहीं में उत्तर दीजिए। तो राम लंका के राजा थे, तो यहाँ पर यह सही है या गलत है? तो ये होगा गलत, क्योंकि लंका के राजा जो थे वो रावण थे। विभीषण धर्मात्मा और सदाचारी थे, तो यहाँ यह बात सही होगा, क्योंकि रावण जो था वह दुराचारी व्यक्ति था और उसका भाई जो विभीषण था वह बहुत ही धर्मात्मा स्वभाव का व्यक्ति था। युद्ध में विभीषण मारा गया, यह बात गलत है। युद्ध में विभीषण नहीं मारा गया था, युद्ध में रावण मारा गया था और रावण के मरने के बाद विभीषण को राजगद्दी पर बैठाया गया था लंका के राजा के रूप में। रावण को मारकर राम ने अपनी पत्नी सीता को प्राप्त किया, तो यह बात भी सही है। सॉरी, यहाँ पर ये गलत होगा। रावण को मारकर राम ने अपनी पत्नी सीता को प्राप्त किया, तो यह बात सही है, क्योंकि रावण को मारने के बाद ही राम ने अपनी पत्नी सीता को वापस प्राप्त किया था, क्योंकि रावण ने सीता का हरण कर लिया था। तो ये बात बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर ये बात गलत होगा, युद्ध में विभीषण मारा गया, ये गलत है। यहाँ युद्ध में रावण मारा गया था।
यहाँ पर मैंने शब्दार्थ से कुछ शब्द चुने हैं, जैसे दुष्ट, युद्ध, सहायता, पर्व और प्रसन्न। इन प्रत्येक शब्दों से आपको एक एक वाक्य बनाने हैं। तो ये आप कोशिश कीजिएगा। यहाँ सबके अर्थ दिए हुए हैं, प्रत्येक शब्द के अर्थ लिखे हुए हैं तो आप इन प्रत्येक शब्दों से वाक्य बनाने की कोशिश कीजिएगा। वाक्य सरल और छोटे होने चाहिए। आपको इनसे बनाना है, वाक्य उसके अर्थ से नहीं बनाना है। जैसे दुष्ट, युद्ध, सहायता, पर्व और प्रसन्न। तो आप इससे कोशिश कीजिएगा वाक्य बनाने की। तो आज के लिए इतना ही। Thank you class.